हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल ममताज वेज जैसा कि आपने देखा कि यह चादर हमारी बीच में कैसे कट गई है लेकिन साइड का यह चादर जो है पूरे श्ट्रॉंग है और यह जल्दी फटता नहीं है साइड का पूरा मजबूत होता है चादर तो हमारे ब से बाइट से हम क्या बना सकते हैं ऐसे तो बहुत कुछ बना सकते हैं लेकिन देखिए मैंने इसका वित लिया है 20 इंच लंबा मैं इसको लिए हूं कि 20 इंच मैं इसका वित लियूं मतलब चौड़ाई लियूं और लंबाई और चौड़ाई आप कीसी भी पीलो कवर से मेजर्मेंट कर सकते हैं आपको कितना बड़ा बनाना है उसके एक्वाडिंग कम और ज़्यादा कर सकते हैं तो वित मैंने लिया है 20 आप और भी कम और तो थोड़ा सा मैं ज्यादा ही लिए हूं मुझे ज्यादा टाइट पीलो कवर अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो सारे कोटे नेकी जगह हो जाते हैं तो थोड़ा सा मैं इसको बढ़ा लिया है आप चाहे तो कम भी ले सकते हैं और मैं यहां पर एक निसान लगा लूँगी 34 लूँगी क्योंकि हमें इसका वो इन्वेलप वाला कवर बनाना है पीलो कवर जो इन्वेलप टाइप से होता है तो जितना ही ज्यादा अंदर के तरफ रहता है तो हमारा पीलो जो है ओ एक तो गंदा भी नहीं होता और बाहर नहीं आता है तो हमें कोई टसल वेगरा लग आप वाला और साइज टोटल आपके उपर डिपेंड करता है कि आप कितना बड़ा रखना चाहते हैं मैं अपने एकॉर्डिंग रखे हूं और इसको मैं अच्छे से कट कर लूगी तो दो पार्ट्स मैं बड़ा काट हूंगी दोनों पीलों के लिए जो सामने का पार्ट से उ और इसको हमें दो पार्ट्स ले लेना है दो दो पीलों मैं बनाऊंगी इससे तो आप आराम से चार पीलों बन सकते हैं लेकिन मैं दो बना के आपको दिखा रही हूं अगर आपके पास बैट सिट के अलावा भी कोई अगर टुकड़ा और चादर कॉटेन का पड़ा हो ता तो इसको मैं एक बरावर इक्वल कट कर लूँगी और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है मेरा उसको मैं पहले निकाल लूँगी तो इस तरीके से देखें मैंने इसको रेडी किया है और यह हमारे दोनों पीस जो बड़े वाले पीस है जिसको हमें अंदर के तरफ फोल्ड करना है यह वाले पीस है जिसमें हमें फोल्ड लगाना है अंदर के तरफ इंवेलब बनाना है वो वाले यह दोनों पीस है अब मैं चलती हूँ छोटा वाले पीस को कट करने तो छोट चार पाँच इंच इससे कम रहेगा कि मैं तो उसको अमैं इतना कम रखनाएं देखिए और ये भी मेरा दोनों पीस ने कट गया तो इसको हमें चार से यह उंगली कम रखना है क्योंकि इसको आमें फोल्ड करना था तो दोनों बराबर हो जाएगा इस लिए इसको थोड़ा सम हूँ उपर वाले portion को तो हम मैं दो पीलो के लिए ये कपड़ा मैं कट कर ली दो दो parts में और आप चलिए इसको मैं stitch करूंगी तो इस तरीके से हमारा बन के कुछ रेडी होगा अगर आपके पास कोई भी और भी colorful कपड़ा है तो आप घर में कोटन का पीलो कवर आराम से बना सकते हैं और इसको हम सामने के portion को मैं थोड़ा चोड़ा ही इसको fold करके और इस पर सीला ही चलाओंगी आप चाहें तो और भी पतला रख सकते हैं क्योंकि मेरे पास जो है कपड़ा जो है सामने से जो इसका portion जो सामने से दीखेगा उसको मैं फोल्ड करके एक stitch इस पर चला लोंगी और इस तरीके से मैं चारो पार्ट्स को दोनों के दो दो पार्ट्स हैं चारो को मैं सामने के portion को ऐसे फोल्ड करके और सबको मैं रेडी कर लूँगे इसको और भी पतला रख सकते हैं लेकिन मैंने थोड़ा चोड़ा इसको रखा है देखने में अच्छा लगता और कपड़ा ज्यादा था तो इसलिए मैंने इसको तो एक बेट सीट में आपको आराम से चार पीलू कवर उसमे आजकल चादर जल्दी फटते नहीं है बस बीच में ही थोड़ा सा कट गलती से लग जाते हैं या वह घीस जाते हैं और साइड के वह पूरा स्ट्रॉंग रहते हैं तो अब घर में ही कॉटेन के पीलू कवर आराम से इन्वेलप वाले तयार कर सकती हैं और कोई प्रॉब्ल अगर आपको बनाना चाहते हैं तो जरूर बनाई यह और ऐसे मैचिंग वाले अगर यूज करते हैं तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इस तरीके से मैंने चारो कॉवर को चारो कपडों को जो टुकड़े मैंने काटके रखे थे उन सभी को में यहां पर मैं रेडी कर ली और बड़े वाले पार्ट से इसको आपको चार से छे इंच जितना आपको अंदर के तरफ फोल्ड करना है उतना आप इसको कम लीजिएगा तो वो 34 था तो इसको आप 28 भी ले सकते हैं आराम से छोटे वाले पार्ट्स को और दोनों के जो सीधे वाले पल्ले हैं उसको अंदर करके अमें यह स्टीच लगाना है और मैने कपड़ों के इसको हमें इसको उपर छोर्टे वाले पार्ट्स के उपर यह जिएगा द्यांतक्क को और यहां सामने थोड़ा समय में 1-1.5 इंच छोड़ के उसको फोल्ड कर दियू इसके उपर चोटे वाले पार्ट के उपर और यह जब सीधा होगा तो इस तरीके से कुछ हमारा पीलो कवर बनके रेडी होगा तो चोटे वाले पार्ट के उपर बड़े वाले को मैंने फोल्ड करके रख दिया अब चाहे तो पूरा सटा के भी ऐसमें बंद करके सको उपर चड़ा के इसको रखके हमें सिलाई करना है तो यह अंदर रहेगा और बढ़वाला जो कपड़ा है वह उपर से इसको कवर करके फिर मैं इसके उपर स्टेस्च लगा दूंगे इस का और चार अंधा से अच्छे से एक तरफ से जो इसका सामने का पोर्षा ने उधर नहीं करना है और इस तरीके से मैं पीलो के तीन तरफ से मैं इसको पूरे तरफ से स्टीच लगा लूँगी और ये देखिए मैंने चारों तरफ से stitch लगा के ready कर लिया अब ही मैं इसको सीधा करूँगि और ये हमारा silk के ready हो गया तो इसके corner को सबसे पहले मैं निकालूंगी और ये corner को मैंने निकाल दिया और चारों corner को हमें अच्छे से किसी भी सार्-प्चीज के साहरे अच्छे से निकाल लेना है क्योंकि उन्दर रहेगा तो फिर हमें इसका चुन्डट बनाना है जो साइड में हमें एज़ेस बनाने है तो फिर वह अंदर रहे जाएगा तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा तो एक scale के साहता से या जो भी चीज आपके घर में available है या inch tape से ही map कितना चोड़ा आप रखना चाते हैं मैं थोड़ा इसको चोड़ा ही रखती हूँ मुझे अच्छा लगता है ये side में इसके edges को हमें बनाना है तो आप किसी भी chalk से या pen pencil किसी भी चीज से थोड़ा सा निसान लगा लिजे क्यों हम line draw करेंगे वो हमारा टेड़ा ना हो तो मैं थोड़ा से इसको चोड़ा ही रखना पसंद करती हूँ क्योंकि ये देखने में अच्छा लगता है ऐसे तो आजकल readymate में plane ही आता है लेकिन मुझे उस तरीके से नहीं अच्छा लगता पसंद नहीं आता मुझे तो मैं अपने according इसको थोड़ा सा idea लगा कि इसको dot हमें कर लेना है और चारो बगल से हमें चारो तरफ जितने भी पीलो के हमारे तो मैं यहाँ पे एक sketch pen के साहता से मैं यहाँ पे क्योंकि उससे नहीं हो रहा था और दीख भी नहीं रहा था तो मैं scale से थोड़ा सा बढ़ा के और मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी चारो बगल से एक्वल तो इस तरीके से देखिए मेरे चारो तरफ से लाइन जो है और यहाँ भी जो पार्ट्स मैंने फोल्ड किया है उसके उपर भी आप लाइन ड्रॉ कर लिजिए और यहाँ पे जिग जैग में इसमें स्टीच डालोंगी आपके पास अगर इस तरह का मसीन है तो आप जिग जैग वाली ही पैटर्न को डालिए अगर नहीं है यह पूरा रेडी मिट लगता है और अगर नहीं है तो आप पीलो कवर रेडी मिट लगता है बिलकुल नहीं लगता कि अगर का बना हुआ है अगर इसमें थोड़ा सा डीजाइन है तो कहीं कुछ आया है और कहीं पर कुछ तो यह से तो इसमें बहुत अच्छे अच्छे डीजाइन थे लेकिन मैं बिल्कुल लास्ट वाले लिए हूँ जिससे कि वहां का कपड़ा जो था हमारा वह स्ट्रॉंग था और देखिए मैं थोड़ा से केमरा को क्लोज अप करके भी आपको दिखा दी तो इस तरीके से यह स्टीच मैंने इस के उपर लगा दिया और वास करने के बाद यह हमारा जो है वह पेन का कलर जो है वह निकल जाएगा इसकेच पेन का और देखिए देखन है मेरे वीडियो और बनाने का तरीका तो प्लीज मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दिजेगा और देखिए इस तरीके से यह अंदर भी चला गया है और कमेंट करने बिलकुल मत भूलिएगा और दोनों तरफ से देखिए मैंने दिखा दिया तो थोड़ा मै लूज रखती हूँ ज्यादा टाइट नहीं करती आप चाहे तो और भी टाइट और छोटा थोड़ा सा बना सकते हैं तो यही था आज का मेरा वीडियो तो पसंद है तो प्लीज फ्रेंड लाइक और कमेंट करने बिलकुल मत भूलिएगा और बनने के बाद देखिए कितना खुब सूरत लग रहा है तो अब किसी भी कपड़े के साथ इसको आराम से अब बना सकते हैं तो मेरे चैनल को सब्सकाइब कर दीजेगा और बैल आइकन को प्रेस कर दीजेगा जिससे मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले